नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में जमीन खरीदारों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। बिहार में वर्तमान समय की बात करें तो Patna, भागलपुर, गया, नालंदा, दरभंगा, पूर्णिया सहित कई जिलों में जमीन की खरीद बिक्री तेजी के साथ हो रही है, जिससे कि हर दिन भारी संख्या में जमीन की खरीद का काम हो रहा है। हालांकि कई ऐसे लोग कई बार देखने को मिलते हैं जिनके पास बिहार में जमीन खरीदने के पैसे तो हैं, लेकिन उन्हें जमीन के माप इकाई के बारे में पूरी जानकारी होती ही नहीं है और वो अंधेरे में ही जमीन खरीदने का काम कर लेते हैं और उसके बाद लोगों से धोखा खा जाते हैं। हालांकि इसको समझना थोड़ा मुश्किल भी है क्योंकि बिहार के अलग-अलग जिलों में जमीन की माप इकाई अलग-अलग तरह की है, जिससे कई बार लोग असमंजस में भी पड़ जाते हैं। ऐसे में आज हम आपको अपने इस video में जमीन के मापी से जुड़ी सारी जानकारी देने वाले हैं। आमतौर पर देखें तो बिहार में औसतन माप इकाई एक कट्ठा में 1361 वर्ग फुट के बराबर जमीन मिलती है। वहीं राजधानी Patna की बात करें तो Patna में एक कट्ठा आमतौर पर 1361 square feet के बराबर ही होता है, जबकि भागलपुर में एक कट्ठा आमतौर पर 720 वर्ग फुट के बराबर है। वहीं गया, नालंदा, दरभंगा, पूर्णिया सहित कई जिलों में इसकी भिन्नता पाई जाती है। इसलिए खरीदने से पहले आप नजदीक के निबंधन कार्यालय में जाकर इसकी जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि कट्ठा भारत और बांग्लादेश में भूमि का क्षेत्रफल नापने की पारंपरिक इकाई है। 20 धुर मिलकर एक कट्ठा होता है तथा 20 कट्ठा मिलाकर एक बीघा होता है। यह इकाई अभी भी बांग्लादेश और भारत में बहुत ज्यादा उपयोग में लाई जाती है, लेकिन इसका आकार जगह-जगह के अनुसार काफी भिन्न होता है। भारतीय राज्य बिहार में एक कट्ठा 750 वर्ग फुट से 2000 वर्ग फुट तक भिन्न भिन्न होता है। बिहार में भी अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाप की लग्गी प्रयोग में लाई जाती है और धुर का मान लग्गी की नाप पर आधारित है, इसीलिए हर जगह धुर का मान और कट्ठा का मान बदल जाता है। कहीं पर लग्गी 6 हाथ यानी कि 18 इंच बराबर एक हाथ उपयोग में लाई जाती है, कहीं पर 5 हाथ, कहीं पर 7 हाथ तो कहीं पर 6.5 हाथ की लग्गी का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार हर जगह धुर और कट्ठा का मान बदल जाता है। वहीं अगर बात हम धुर कट्ठा बीघा की माप इकाई की करें तो आमतौर पर एक धुर में 81 वर्ग फुट, एक धुर में 20 धुर की, एक कट्ठा में 20 धुर, एक बीघा में 20 कट्ठा, एक डेसिमल में 435.6 वर्ग फुट और एक कट्ठा में सात एक नौ डिसिमल होता है। वहीं दूसरे राज्यों की बात करें तो असम में एक कट्ठा आमतौर पर 2880 वर्ग फुट के बराबर होता है। पश्चिम बंगाल में एक कट्ठा 720 वर्ग फुट के बराबर है। बांग्लादेश में एक कट्ठा मानकीकृत के अनुसार 720 वर्ग फुट के बराबर होता है और 20 कट्ठा एक बीघा के बराबर है। वहीं नेपाल में कट्ठा अभी भी उपयोग में लाया जाता है, जहां पर तीन सौ अड़तीस दशमलव छह तीन वर्ग मीटर यानी कि 3645 वर्ग फुट के बराबर होता है। जिसके बाद अगर आप जब भी जमीन खरीदते हैं तो धुर कट्ठा बीघा की माप में ना फंसे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।